नमस्कार दोस्तों हिमाचली उठड़ा में आपका स्वागत है और आज के अप्डेट जो आपके लेकर क्या है वह है कि एच्प्यू ने बीड की फर्स्ट राउंड ऑफ कॉंसलिंग का रिजल्ट घुशित कर दिया है आप सभी लोग अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं आप और कैसे आपने डाउनलूड कर लेना है अलोटमेट लेटर उसके बाद आपने क्या करना है कॉलज में अडमिशन कैसे देनी है और फीस कैसे देनी है इन सब की डिसकस करेंगे चोटी सी वीडियो में वीडियो छोटी रहेगी लास्त तक जरूर देखेगा इंपोर्टन्ट जहां से आपने जो है काउंसिलिंग के लिए एडमिशन्स.hpu इस पर जब आप इसको गूगल करेंगे तो आपके पास एक पेज खुलेगा उसके उपर आपको जो है नीचे जैसे नोटिफिकेशन एरिया में जहां पर आपको पता है नोटिफिकेशन एरिया कहां पर है यह चीज दिखेगे कि क्लिक हेर टो डाउनलोड बी एड अलोटमेंट लेटर आप इस पर क्लिक कीजिए एक नया पेज खुलेगा वहां पर वहां पर आपको लोगिन करने को कहेगा वहां पर आप अपनी जो आपकी आईडी है वह डालिए और लोगिन आईडी जिसको कहते हैं ठीक है आपको वह कॉलेज मिल पाया है वह आपको बता देंगे अब आपने क्या करना है तो आपको पता लग गया आप उस लेटर का प्रिंट आउट निकालिए और जो भी कॉलेज आपको मिला है अब आप आने वाले चार तीन-चार दिन में जो है उस कॉलेज को चले करता है तो प्लीज मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपका लॉट्मेंट लेटर किस तरह का है उसमें क्या इंस्ट्रक्शन आपको दी है कब आपको एडमीशन के लिए बुलाया गया है और क्या प्रोसीजर बोला है क्योंकि देट्स थोड़ी चेंज होंगी पहले बारा क को शिडूल था ये तो बारा के वजाए अब उन्नीज को गया तो बारा को शिडूल था तो उन्हेंने कहा था कि सतारा सकते रसे सतारा तक आप एडमीशन कॉलेज में जाकर करें लिजिए डेट्स का मुझे कंफर्म नहीं है आप कंफर्म करा दीजिए क्योंकि मेरे पास को अर फोटो स्टेट का सेत्ड बनाई है और इजनल भी ले करके ýजाए है और फोटो स्थेट जितनी वहां उनको सेलफ अटेस्ट कीजिए अपने साइन के साथ साथ आपने ले जाना है admission call letter जो है B.Ed का वो जब आपने B.Ed के लिए apply किया था application letter जब apply किया था तो एक application letter निकला होगा exam से बड़ी पहले तो वो application letter साथ में लेकर के जाएए अपना road number वाला call letter अगर आपके पास है तो वो लेकर के जाएए प्लस यह जो allotment letter है यह लेकर के जरूर जाएए अलोटमेंट लेकर जाएए बाकी चीज़े जो मैंने बताई शायद में जरूरी नहीं हो बटा आप इनको साथ में रखिए कुछ photograph अपने साथ में रखिए और यह सब चीज़ें लेकर के आप अपने colleges में जाए document verification कराएए अब जिस जिसको अपने first round में counseling में call letters मिल गए हैं उन सबको मेरी तरफ से हिमाशली उतर्डा की तरफ से मुभार्के और जिनको first round of counseling में अपना college नहीं मिल सका है कोई बात नहीं आप second round of counseling के लिए apply कीजिए और अपने colleges जिदिए choice के लिए और कुछ तिन में वो portal खुल आती है को notice हाता है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा अगर आपने अब तक मेरे इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लिजिए कि छोटी-छोटी मगर important updates मैं अपने इस चैनल के माधिम साब को देता रहता हूं तो उमीद है आपको आज की information अच्छी लगी होगी तो please अगर आ and all the best for all I wish best of luck to everybody thank you for watching